सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो NTA UGC net Communication Class 1 आज किस क्लास में जानने वाले है वाट इसके बाइस संचार क्या है संचार का अर्थ क्या है इसकी डैफिनेशन क्या है और इन सभी के बारे में आज हम जानने वाले है दोस्तो यह एक बेसिक क्लास होने वाली है communication से related इस class का पूरा देखना दोस्तों क्योंकि इसी के base पे हम आगे की वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आपको net और ज्यार्फ चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोईन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के new updated notes देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question पेपर हिंदी इंगलिस में देंगे नमर तीन पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नमर पांस के दोस्तों हम आपको old 10 unit की ad free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि ऐसे कोशन है जो बार वाल एक्जाम के अंदर repeat होते हैं तो दोस्तों देख इस बाप की अभी जोईन कीजिए हमारा paid course क्योंकि नमीजीनेट है तो ज्यारव है दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं communism is a Ges약 अ Cumulation यानि संचार के basic knowledge के बारे में हैं किया देख्ये मनुसेस एक समाजिक प्राणी और संचार करना उसकी प्रकुरती है अपने भाव और विचारों का अधान करना उसकी जनम जाथ प्रकुरती है मनुष्य क्या दोस्तों समाज में रहता है समाज में रहना उसकी आवश्यकता है और समाज में रहने के लिए उसको संचार करना आवश्यक है संचार उसकी क्या जनम जाप्र करती है वो जब से उसने जनम लिया तब से लेकि अब तक वो अपने विचारो हाओ भाओ अपने बात को कहने के लिए क्या करता है कमनी किसन करता है और क्या है दोस्तों इसकेंदर ऐसा माना जाता है कि मानों के अस्तित्तों में आने के साथ ही संचार की आवशक्ता अनुभाओ हो गया होगा जो कि मनुश्य की मूल भूत आवशक्ता हो गया है देखे जब से मनुष्य आया तब से communication का जनम हुआ है ऐसा माना जाता है जिस तरह से मनुष्य के लिए सरीर के लिए भोजन करना आउश्यक है उसी तरह समाज में रहने के लिए मनुष्य के लिए क्या जरूरी है संचार communication करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि मनुष्य जनम से लेके मृत्यू तक एक दूसरे से बातचित करता है उसको समझता है और अपने हाव भाव व्यक्त करता है ये इसका असान भासा में मीनिंग कहा सकते हैं अब देखिए इसको और थोड़ा सा अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूं जैसे बच्चा है बच हमज़ को समझाने की कोशिश करेगा और से कमनिकेशन के कि सिरह करने की ऐपनी बात को समझाने के लिए तो वो क्या होगा हमा in tuh सार्थक चिनो केदबार हुं सूचना को परदान करने की प्रकिरिया क्या कहलाती है, संचार कहलाती है, अब मान के जली एक बच्चा है, मान के जली वो पहले अलमारी की तरफ इसारा करता है, अलमारी के इंदर कुछ खिलोना पड़ा है, ठीक है, पहले अलमारी की तरफ करता है, फिर छत की तरफ इसारा करता है, फिर हमें पता चल जाएगा कि इसको क्या चाहिए खिलोना चाहिए लेकिन वो दस वार इसारे करें और दस वार अलग-अलग चीजों की तरफ इसारे करें तो हमें समझ में नहीं आएगा कि इसको requirement किस चीज की है तो यह है दोस्तो कम्यूकेशन के लिए सार्थक चिनों का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है सही information प्रवाइड करना हमाली बहुत ज़्यादा जरूरी है जब मनुश्य अपने हाव भाव संकेत और वानी के माध्यम से सुचना का दान परदान करता तो है तो क्या कहलाता है वो संचार कहलाता है कम्यूकेशन की परिवहासा दोस्तों संचार की परिवहासा देखते हैं कम्यूकेशन English में आप यह देख लेना मूनिक टैइउन से बनाएं दोश्तों ठीक है यह चीज याद रखना इस में से पहले कोशन आज चुका है मन की विचारों है भावों का आदान परदान करना अथवा विचारों को सर्व समान्य बनाकर दूसरों के साथ बांटना ही संचार है यह चीज आप याद रख लिना यहाँ पर इसमें से पहले कोशन आ चुका है संचार सब्द अंगरेजी भासा के सब्द का हिंदी रुपांतर ने जिसका सब्द कम्यून सब्द से हुआ है जिसका अर्थ है आदान परदान करना अथवा बांटना यह चीज याद रख लिना और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों अलग-अलग ठिंकर ने कमिन के वारे में क्या का है उन्होंने किस तरह से उनको डिफाइन किया है वो भी हम देख लेते हैं तोड़ा देखे चेरी के इनुसार क्या है संचार उत प्रेरग का अदान परदान है सैनन ने क्या कहा है सैनन ने संचार को प्रभासित करते हुए कहा है कि यह एक मस्तिस्क का दूसरे मस्तिस्क पर परभाव है यानि कि एक मायंड दबारा दूसरे मायंड पर जो प्रभाव डाला जाता है उसकों क्या कहते संचार कहते यह सैनन का मानना है दोस्तों और उसके बाद में मीलेन न से प्रवासित किया गया इन्होंने किया आपके प्रसासनिक संगाथन की जीवन रेक्षा है अब दीःखिये हर फिंग कर आये वह अपने अपने मिशाब में प्रभावित कर नहीं है ठीक है इन्होंने मनुस्य की बात कि एक मनुस्य दूसरे मनुस्य को परभावित करता है किसी भी तरीके से वो किया संचार है लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें तो हमारे पसु पक्सी है वो भी तो संचार करते है पेड़ पोदे है वो भी तो संचार करते हर कोई संचार करता सजीव सथ संचार करती एए चाहिए हो किसी भी तरीके से करें लेकिन मानों कि बात की है तो वही बात है कि हर थिंकर का अपना अपना नजरी आए देखने का नोकि हुआ और उसके बादे में हम बात करते है दोस्तों संचार की प्रकर्ति नेचर ऑफ कम्निकेशन communication का nature क्या होना चाहिए संचार एक विज्ञान है हमारा science भी है और art भी है साइंस किस तरह से साइंस इस तरह से आज हम communication करने के लिए हमारे पास क्या है स्मार्ट फोन से YouTube पे वीडियो देखते है वीडियो कॉलिंग करते है Zoom मीटिंग करते है कितने साधन हो गए हमारे पास scientific तरीके से हमने communication को improve किया है दूसरी तरह से अगर हम कला की बात करें तो कला का मतलवी है कि जैसे मान के सलिए कोई वेक्ति है वो बहुत अच्छे तरीके से भासन दे सकता है बहुत अच्छे तरीके से बोल सकता है तो वो क्या होगी वो कला होगी तो कम्यूकेशन हमाना क्या है दोस्तों वो एक संचार एक कला भी है और एक विग्यानिक प्रकिरिया भी है दोनों इसके इंदर आता है संचार एक जनम जात गुण है ये चीज हमने देह लिए दोसमें जब बच्छा जनम लेता है तब से वो कम्युकेशन करना सुरूर कर देता है संचार एक समाजिक प्रकिरिया है ये भी बिल्कुल सही है दोसों ये एक सोसल प्रोसेस है हम समाज में रहेंगे तो कम्निकेशन करेंगे कही न कहीं किसी तरीके से हम कम्निकेशन करेंगे संचार एक मानुविय प्रकिरिया है ये बिल्कुल सही है वास्ता में संचार एक मानुविय प्रकिरिया है क्योंकि संचार के दोनों पक्स प्रेरत तथा प्रापक समाजिक प्राणी होते हैं और समाज की संपूर्ण प्रकिरिया व्यक्तिया व्यक्तियों के समूर्ण के बाद दिम से ही संपन होती है देखी यह बात इसकी बिल्कुल सही है लेकिन कहीं ना कहीं इन्होंने कमी कहां पे रखी हुए दोस्तों इन्होंने मानव को ही इंक्लूड किया है लेकिन यह बात सही नहीं है दोस्तों हमें पता है कि जो पसुपक्सी है वो भी तो संचार करते हैं वो पानी चाहिए हमें क्या चाहिए कहां जाना इस सारे कि हम वहां पर कर सकते हैं यह पूरे दुनिया में हर जगह चलता है और उसके बाद हम बात करते हैं क्या है करेक्टरिश्टिक और क्पमूंक्ट क्या है sancar के अंदर मुख्य रूप से पांच ततव होते हैं तो सब से नमबर एक पे दोस्तों सेंडर आता है यानि कि जो पहले हमारे सेंडर आएगा यानि कि जो भेजने वाला आएगा संदेश भेजने वाला आएगा वो हो सकता है संदेश वाहक हो सकता है लेखक हो सकता है कोई भी हो सकता है उसके बाद में उसे क्या संदेश भेजना हो आएगा नंबर तीन पर आएगा मीडियम किस माध्यम से उ करता उसे कौन cái वर व कर रहा है ठीक वहां क्या जाये हमारा रिशीवर के बाद दोस्तों हमारे फेड़ क्राप्त कर लिया संदेश करने के बाद कुछ वह प्रदेड़्यकर देगा मैंने आपकी बात नोट कर लिए और इस का जवाब मैं तब दूंगा यह होगा कुछ न कुछ वो जवाब देगा जब तक हमारी फीडवेक ना आई तब तक संचार प्रकिरिया को पूरा नहीं माना जा सकता और इसके अलावा एक और चीज भी होती है इसके अंदर नंबर छे पे अगर हम इंकलूड करें तो वो होते हैं नौइज होती है जैसे मा सब्सक्राइब करें तो बहुत तरह के हो सकते हैं बारे में से पहले कोशन आये दोस्तों वो हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से कोशन आये वो सारी चीज हम करेंगे तो एक कोर इंपोर्टन है इसके अंदर नोईज वो भी आप याद रख लेना उसके बारे में हम आगे बात करेंगे लेकिन मुख्य रूप से जो step पूछे जाते एक्जाम के अंदर वो यही पूछे जाते sender message medium receiver feedback यह हमारे कितने 1, 2, 3, 4, 5, 5 यहाँ पे हमारे step है यह step आप याद रख लेना और जो student है कहाँ पे confused होते है वो यहाँ पे सवरूप का विसलेशन किया जाए तो संचार के निमन लिखे तताव परकास में आते हैं अगर हम new modern technique की बात करें तो उसके उसके अंदर संचार किस तरह का था उसके हम बात करते संचार एक सतत प्रकिरिया कमिनिकेशन इसे continuous process ही क्या है कि लगातार चलने वाली प्रकिरिया है संचार निरंतर सतत चलने वाली प्रकिरिया क्योंकि पर्टेक व्यक्ति ग्रहा को क्रमचारियो सरकार आधी वाई एम आंतरिक पक्सों के माध्यम से संदेशों के आदान प्रदान की प्रकिरिया वैवार में निरंतर बनी रहती है यानि कि इसके अंदर क्या होता दोस्तों कि हमेशा चलती रहती है कमिनिकेशन पर कि लिए इन्होंने कहा है और उसके बाद में बात करते हैं संचार अर्थ संचालित करने का माद्धे में देखिए अगर रियल माईने में देखा जाए तो कम्नीकेशन क्या है? कम्नीकेशन वो है जिसके द्वारा हम किसी को कुछ बात समझाने की कोशिश करते हैं तो वो है हमारा कम्नीकेशन है अर्थ निकले, कुछ मीनिंग निकले, तो वो क्या होगा, वो होगा हमारा communication होगा, अब जैसे मान के चलिए को कुट्टा वो वैसे भोक रहा है, अगर वो हमें इसारा करे, वो हमें भोकते होगा किसी जगहाँ पर लेके जाए, वहाँ पर हम देखे वे चोर भुशे हुए है, तो क्या होगा, तो हमारा communication होगा, क्यूंकि उस कुट्टे ने हमें अर्थ समझाया है, क्यों वो भोक रहा था, तो वहाँ पर क्या हाँ, वहाँ पर हुआ हमारा communication, और अगर कुट्टा ऐसे ही भोक रहा है, कुछ भी नहीं है, वे वज़ब भोक रहा है, तो वो क्या है, वो वे प्रोसेस यह वही बात आगी फीडवेक वाली बात आगी एक वेक्ति कुछ बोल रहा है अगर दूसरा जवाब ना दे अगर वो फीडवेक ना दे तो क्या होगा वो incomplete communication होगा हम किसी से बात करते रहे करते रहे वो कुछ जवाब ही ना दे तो क्या होगा incomplete communication तो इसलिए संचार दोनों तरफ से होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और दूसरा जैसे हम कुछ कहानी सुनाते तो वो हामी भरता रहता है हां हां करता रहता तो हमारा interest बना रहता है अगले को कहानी सुनाने में और उसके बादे में बात करके दोस्तों संचार माध्यम के भी भिन परकार अब देखी हर तरह के संचार के लिए अलग-अलग मेडियम हो सकते हैं यह कोई जरूरी नहीं है कि अगर हम कुछ बात समझाना चाहिए वो केवल और केवल फोन दवारा ही समझा सकते हैं कई बार ऐसा होता है हम फोन पर बात करे बात करें फिर हम यह कहेंग बात करें आदुनिक यूग में अनेक संचार माध्यम प्रेवर में लाए जाते हैं सोचना करांती के वर्तमार्न यूग में संचार के लिए प्रमप्रागत माध्यम जैसे पत्राचार टेलीफोन के साथ साथ त्युर गति वाले आदुनिक संचार माध्यम जैसे टेलीफेक् conferencing आधिका इस्तमाल किया जाता है अब देखिए जैसे हमारे पास टीवी पर क्या है टीवी पर 24 घंटे न्यूज चलती रहती है चलती रहती है लेकिन फिर भी बहुत से लोग ऐसे जिनको न्यूज पेपर पढ़ना ही अच्छा लगता है न्यूज पेपर में एक दिन बाद न्यूज आती है लेकिन फिर भी उनको एक दिन बाद न्यूज पढ़नेंगे जो न्यूज पेपर उनको बहुत अच्छा लगता है हालां कि जो टीवी चैनल है उन पर लाइन चलता रहता है 24 घंटे न्यूज देते रहते हैं बहुत पहले हमें पता चल जाती है लेकिन इं क्या है तो यह सारी चीजें जाने दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारी एकलास अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी एकलास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सेर कीजिए दोस्तों अगर आपको नेट और चाहिए तो हमारा पेड वाइज कोशन आपको देखने को मिलेंगे, नमबर चार के दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा आपको सब टॉपिक वाइज कोशन भी देंगे, आज तक जैसे जो भी टाइप ओफ रिशर्ट से कोशन आज के वो अलग है, हाइफो थिसी के अलग है, टाइप ओफ कम तो जिया रपे